आज हम लोग बनाएंगे मैगी मैगी तो सभी लोग बनाते हैं लेकिन आप अगर इस तरह से एक बार बनाएंगे तो आप इसके फाइन हो जाएंगे बच्चे को तो बेहत पसंद आते हैं लेकिन आज बड़े बड़ों को भी बेहत पसंद आएंगे यह चीज वाली मैगी बह इब यहां पर देखें मैंने 3 पीस मैगी लिया है यह पी ले सकते हैं कोई भी प्रणका कोई भी मैगी ले सकते हैं गाजर मैंने 2 पीस मैंने एक छोटी साइस कर लिया है जिसमें से प्याज है Hiram चोटी साइस का ना decisions three time करने के लिए यहां पर देख्के मैंने एक पें लेलिया है जिसमें दो चमङने अधर चौपफए लिया है मेरीच भट एकशन स्वीट भालिएजन अऔर प्यास कलियां सब्सकी प्यास बुदीक फारीफ लाइटS प्यास देवल कि ऑप देंदेफिकिए आंटे फोत्तव दमना क सेदवर्ट मैंने कट करके रखे हैं अब इसमें सारे को डाल देंगे इसी तरीके से आप इसमें डाल दे सारे वेजेस को और अच्छे से तेमाटर यूज किया है जिसे रफली चॉप कर लिया है चुटे चुटे पीसे में नमक अब यहां पर मैंने नमक आड़ किया है चुके मैगी मसाला में भी नमक होता है इसलिए टेस्ट के कॉर्डिंग ही डाली अब यहां पर हाफ टीस्पून मैंने मिर्च पॉडर भी इसमें डालेंगे इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है चटपुटा सा स्वाध आता है अगर आप मिर्च पॉडर डालना पसंद करते हैं तो डाले नहीं तो आप इसकी पी कर सकते हैं अब यहां पर देखे बहुत अच्छा सा सॉफ्ट हो गया है तभी से स्टिश प पकाएंगे थोड़ा सा मैं इसे ढग देती हूं इसलिए तो उबाल जो है जल्दी से आ जाए अब देखिए मैगी नुडर्स जो है मैंने सारे को मैंने लंबे लंबे पीसे में मैंने कट कर लिया है हां तो से रफली तोड लिया था ज्यादा इसे चूड नहीं करना है ज्य दो मिनिट इसे भी कुक कर लें उसके बाद मैगी मसाला जो अंतर से निकलता है पैकेट से यह कट करके इसमें डाल दें 3 मैंगी लिए तो तीन पीष मैंने मंचामा डाल इसमें दाल दिया इस तरह केसे अपिस में डालतें कट करके बहुत ही बढ़ी आ फ्लेवर आता है इस तरह केसे आप एक बड़ा जरूर ट्राय करें बड़ों को भी बेहत पसंद आएगा मैंगी तरह भी मिक्स कर एंप एसे थोड़ा मिनिट के लिए इसे भी रेख कर लें जब तक के पानी थोड़ा सा सुख नहीं जाता है और आपका नूडल्स जो है बिलकुल सॉफ्ट हो नहीं जाता है तब तक इसे कुख ले अब इसमें इसे चटपटा बनाने के लिए यहां आप रेट चिली डाला है, डोचमच और टॉमेटो सॉस भी मैस में डालूँगी, इसे और भी बढ़िया फिलेवर आएगा, मीठा है, तीका है, सब कुछ है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेए इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे पका लेए बहुत बढ़िया लगता है एक मैगी तो सभी लोग बनाते हैं लेकिन आप मेरे तरीके से आप एक बर जरूर से बनाएं और इसे अब और भी बढ़िया बनाने के लिए देखिए मैंने यहां पर चीज मैंने यूज किया है चीज को अगर आपके पास ग्रेट वाला चीज है ग्रेटर किया हुआ है तो पहले मिल्टर होने तक सिक कट लें उसके बाद कि डि शाओ करेंगे लिए देखिए अच्छह मिल्टर हो गया है पानी भी सूछ गया है अभी से देखिया निकालने का इस तरीके से आप निकालें है यह देखे, डारेक्ट इसे आप साइट से आप इसे ढालते वे चले जाएं, यह बिल्कुल सीधा निकलेगा, आप इसमें चम्मच बिल्कुल नहीं लगाएं, नहीं तो यह भी घर सा जाएगा, इस तरीके से यह देखिए, मैं बिल्कुल सामने से दिखा रहे हूं, इसका कित इसे देख सकते हैं, इसे देख कितना एक्ट्राक्टिव लग रहा है यह ना, तो खाने में सोची कितना टेस्टी लगेगा, इस तरीके से आप बनाएं, घर बटे, अगर आप बाहर का खाना पसंद करते हैं, तो आप प्लेस प्लेस मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब सरूर से करें, और अपनी फैमिली में, दोस्तों में जरूर से शेयर करें, और लाइक करना ना भूलें, फिर मिलती हूँ एक नहीं रेसिपि के साथ, तब तक के लिए टेक करें और बाई बाई